हेलो फ्रेंड्स, रक्षाबंधन के शुभ अवसर पर आज हम बनाएँगे छह तरह की मिठाई जिसे हम घर पे आसानी से बना सकते हैं और ये सारी मिठाइयाँ खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। मार्केट में मिलने वाली मिठाइयों से कहीं ज़्यादा हेल्दी है ये। आइए हम इसे बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बनाएँगे बेसन की बर्फ़ी। यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे डेढ़ कप चीनी। चीनी में ऐड करेंगे एक कप पानी। अब हम इसकी चाशनी बना के तैयार करेंगे। बेसन की बर्फ़ी की चाशनी गाढ़ी होती है, एक तार वाली चाशनी बना के हम यहाँ पे तैयार करेंगे। तो यहाँ पे तेज आंच पे हम इसे पकाएँगे। चीनी अच्छे से पानी में घुल चुकी है तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टेबलस्पून इलायची पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें फ़ूड कलर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे ऑरेंज फ़ूड कलर ऐड किया है, आप चाहे तो इसमें केसर फ़ूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। चाशनी हमें गाढ़ी चाहिए तो ये देखिए पाँच मिनट तक हमने चाशनी को अच्छे से पका लिया है। चेक कर लेते हैं तो यहाँ पे तार बन रहा है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और चाशनी को एक साइड में रखेंगे। वापस से गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे दो कप बेसन। बेसन को हमें चार मिनट तक ड्राई रोस्ट करना है। मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम इसे भुनेंगे, जिससे कि बेसन का कच्चापन खत्म हो जाएगा। अभी हम इसे शुरू में बिना घी ऐड किए चार मिनट तक लगातार इसी तरह से चलाते हुए भुनेंगे। तो जैसे जैसे हम इसे भुनेंगे, बेसन में से अच्छी खुशबू आने लगेगी। यहाँ पे बेसन को लगातार हमने चार मिनट तक भून लिया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग रही है। इस समय गैस का फ्लेम लो कर लिया है और इसमें डालेंगे आधा कप घी। लो फ्लेम पर घी को बेसन में अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे जैसे हम इसे मिक्स करेंगे, ये गाढ़ा हो जाएगा और हम इसे लगातार छः से सात मिनट तक लो फ्लेम पर भुनते रहेंगे, जिससे कि बेसन बहुत ही अच्छा से भुनेगा। बीच बीच में इसका टेक्सचर चेंज होता रहेगा। तो अभी ये देखिए गाढ़ा है, जैसे जैसे भुनते रहेंगे ये लूज होने लगेगा, घी छोड़ने लगेगा बेसन में से। तो यहाँ पे लगातार छः से सात मिनट तक हमने यहाँ पे बेसन को भून लिया है। अब ये एकदम लूज हो गया है। तो जो चाशनी बना के हमने रखी थी वो इसमें डाल देंगे। अब हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। चाशनी डालने के बाद बेसन अभी यहाँ पे गर्म है तो इसी में तेज हाथ से चलाते हुए चाशनी को बेसन में मिक्स कर लेंगे और लगातार तब तक चलाते हुए मिक्स करते रहेंगे जब तक जमने की कंसिस्टेंसी में ना आ जाए, तब तक हम इसे इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे।
गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। जैसे जैसे ये मिक्स होते हुए ठंडा होने लगेगा, ये जमने लगेगा। तो यहाँ पे ये देखिए बिल्कुल डो जैसा बन गया है। अब हम बिना देर किए हुए हम इसे सेट होने के लिए किसी बर्तन या प्लेट में डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने केक टिन लिया है और इसे घी से ग्रीस कर लेंगे, जिससे कि ये चिकना हो जाएगा और डो को हम इसमें अच्छे से पूरे में एक समान फैला देंगे। तो अभी ये हल्का गर्म है तो तेज हाथ से इस तरह से जल्दी से दबाते हुए हम इसे पूरे में सेट कर लेंगे और हम इसे ठंडा होने देंगे। जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा, ये सेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये देखिए ठंडा होने के बाद अब हम इसे पलट देते हैं और बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा ट्रे में से। अब हम इसे कट करेंगे। बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट है ये, अभी अच्छे से जमा नहीं है, हल्का सा बस ठंडा हुआ है, तो इसी समय हम इसे कट कर लेंगे और इसके बाद ये जैसे ठंडा हो जाएगा बहुत ही बढ़िया बर्फी बनेगी। तो आप इसे इस तरह से स्क्वायर शेप में कट कर ले या फिर डायमंड शेप में कट कर ले। बहुत ही बढ़िया बनी है ये बर्फी, एकदम सॉफ्ट है ये। मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ, आप इसका टेक्सचर देखिए। अब यहाँ पे अगले वीडियो में बनाएंगे सूजी रोल मिठाई। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक चौथाई कप घी। घी में ऐड करेंगे आधा कप सूजी। सूजी को घी में लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक भुनेंगे, जिससे कि सूजी का कच्चापन खत्म हो जाएगा और ये अच्छे से भुन जाएगा। पाँच मिनट तक हमने यहाँ पे सूजी को अच्छे से मिक्स करते हुए भून लिया है। अब इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। सूजी में ऐड कर देंगे आधा कप खोया। खोया की जगह पे आप इसमें मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। सूजी में ये देखिए धीरे धीरे खोया सॉफ्ट होते हुए मिक्स हो गया है और हमने इसे अच्छे से भून लिया है। अब इस समय गैस का फ्लेम लो करेंगे और ऐड करेंगे एक कप दूध, एक चौथाई कप चीनी, एक चौथाई टेबलस्पून इलायची पाउडर। अब हम सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए पाँच से छः मिनट तक लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर मिक्स करते हुए भूनते रहेंगे। इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये डो जैसा ना बन जाए। धीरे धीरे ये देखिए गाढ़ा होने लग रहा है और ये किनारे से पैन छोड़ने लग रहा है। अब हम इसे लगातार चलाते हुए इसी तरह से मिक्स करते हुए पकाएंगे जब तक ये डो जैसा ना बन जाए। और ये देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है, डो बन गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। तो यहाँ पे अलग इसे अलग प्लेट में निकाल लेते हैं, जिससे कि ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा।
अब ये इतना ठंडा हो गया है कि हम इसे हाथ से छू सकते हैं। तो अब हम इसकी मिठाई का शेप देंगे। आप चाहे तो गोल या फिर ओवल किसी भी शेप का दे सकते हैं। मैंने इसे इस तरह का शेप दिया है। पेड़े के शेप में भी बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये बन जाता है और एकदम सॉफ्ट है। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, नहीं तो फिर इसमें क्रैक्स आ जाएंगे, ठीक से ये बनेंगे नहीं। और इसी तरह से एक एक करके हमने यहाँ पे सारे मिठाई को शेप दे दिया है। अब हम इसे थोड़ा सा और सुंदर बनाएंगे। तो आप चाहे तो देसी खांड या भूरा जो होता है वो भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट लिया है और इसे ऐसे ऊपर कोट कर देंगे। सारी मिठाई को इसी तरह से कोट कर लेंगे, जिससे कि ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। तो हमने यहाँ पे बहुत ही बढ़िया से इसे नारियल के पाउडर में कोट कर लिया है। देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। और इसके ऊपर थोड़ा सा मैं यहाँ पे फूड कलर लगा रही हूँ। पिंक फूड कलर लिया है और ऊपर कोई भी अपने पसंद का ड्राई फ्रूट्स लगा ले। मैंने इस पे पिस्ता लगाया है। बहुत ही सॉफ्ट, खाने में स्वादिष्ट, कम समय में बनके तैयार हो जाने वाली सूजी की मिठाई तैयार है। अब यहाँ पे अगले वीडियो में बनाएंगे सूजी से बनी हुई कस्टर्ड बर्फी। यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक कप पानी। पानी में ऐड करेंगे आधा कप चीनी। चीनी को पानी में मिक्स करते हुए इसकी चाशनी पकाएंगे। ये चाशनी हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ी और चिपचिपी नहीं चाहिए। अभी हम इसे इतना पकाएंगे कि ये चीनी पानी में अच्छे से घुल जाए। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट में ही ये देखिए चीनी पानी में घुल चुकी है। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम एकदम लो कर लेंगे और इसमें डालेंगे कस्टर्ड। तो यहाँ पे एक कटोरी में एक चौथाई कप पानी लिया है। इसमें एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर मिक्स करके इसका घोल बना लेंगे और इस घोल को चाशनी में डाल के मिक्स करते हुए हम इसे तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तो यहाँ पे ये देखिए गैस का फ्लेम हाई नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पर इसे हमें तीन से चार मिनट तक पकाना है। कस्टर्ड पाउडर हमने पानी में मिक्स करके पकाया था। इसे पकाना ज़रूरी है ताकि कस्टर्ड का कच्चापन ख़त्म हो जाए और ये जो चाशनी है एकदम परफेक्ट बनके तैयार हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अब ये बनके तैयार हो चुका है। गैस का फ्लेम यहाँ पे बंद कर दिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर लेंगे। मैंने यहाँ पे yellow lemon food colour add किया है। आप चाहे तो इसमें ऑरेंज फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं या फिर इसे आप बिना फूड कलर के बना सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो इसे हमने मिक्स कर लिया है। अब वापस से गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक कप सूजी।
सूजी को हमें दो से तीन मिनट तक ड्राई रोस्ट करना है। अभी हम पहले इसे बिना कुछ भी घी या तेल मिक्स किए भुनेंगे। दो से तीन मिनट तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। तो ये देखिए, आप चाहे तो मोटी वाली सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने थोड़ी बारीक सूजी का इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पे दो से तीन मिनट तक हमने सूजी को भून लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे घी। यहाँ पे एक चौथाई कप घी लिया है। इसे सूजी में डाल देंगे और अब सूजी को घी में मिक्स करते हुए पकाएँगे। लगातार चलाते हुए हम इसे मिक्स करते हुए पाँच से छः मिनट तक पकाएँगे मीडियम फ्लेम पर ताकि सूजी अच्छे से घी के साथ मिक्स होके भुन जाए। तो यहाँ पे ये देखिए, हमने यहाँ पे सूजी को पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए भुन लिया है। अब ये अच्छे से भुन चुका है। इसका कलर बहुत ज़्यादा हमें चेंज नहीं करना है। अब इससे ज़्यादा भुनेंगे तो इसका कलर डार्क हो जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे कस्टर्ड वाली चाशनी जो हमने पहले बना के रखी थी। सारी चाशनी को सूजी में डाल दिया है। अब हम इसे मिक्स करते हुए पकाएँगे। लगातार चलाते हुए इसे मिक्स करना है, बीच में रुकना नहीं है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे मिक्स करते हुए पकाते रहेंगे। तब तक मिक्स करते हुए पकाएँगे जब तक ये जमने की कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। तो ये देखिए सूजी कितना फूल गया है। अब हम इसे चलाते हुए मिक्स करते हुए पकाते रहेंगे और धीरे धीरे ये एकदम डो जैसा बन जाएगा और ये सॉफ्ट हो जाएगा। अब ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया एकदम सॉफ्ट डो जैसा बन गया है और ये एकदम चिकना हो गया है, ये देखिए। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे जमने के लिए रखेंगे। आप कोई भी प्लेट या ट्रे ले लें और उसे तेल या घी से इस तरह से चिकना कर लें और इसके बाद बर्फ़ी जमाने के लिए सारा मिक्स प्लेट में रख के इसे स्पेचुला से दबाते हुए पूरे में एक समान फैला लेंगे। तो यहाँ पे प्लेट में पूरे में एक समान इसे फैला लेते हैं। अभी ये गर्म है तो इस समय तेज हाथ से इसे दबाते हुए फैला लें और ये जैसे ही ठंडा होगा ये सेट हो जाएगा। ऊपर अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स लगा ले। मैंने यहाँ पे बादाम और पिस्ता को छोटे टुकड़ों में काट के लिया है और इसे भी ऐसे दबा देते हैं ताकि ये बर्फ़ी में अच्छे से सेट हो जाए। और इसके बाद हम इसे ठंडा होने देंगे। आधे से पौन घंटे में ही ये ठंडा हो जाएगा और जम के सेट हो जाएगा।
अब ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसे कट करेंगे। इस बर्फ़ी को आप अपनी पसंद के शेप में कट कर सकते हैं, स्क्वायर, डायमंड, किसी भी शेप में। मैं यहाँ पे इसे डायमंड शेप में कट करूँगी। बहुत ही सॉफ्ट है ये, देखिए कितने आराम से कट रहा है। तो इस तरह से चाकू को हल्का टेढ़ा कर लेंगे तो ये डायमंड शेप में कट हो जाएगा। आप चाहें तो स्क्वायर शेप में भी कट कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाली बर्फ़ी है ये। और इसे आप एक बार बना के दो हफ्ते तक के लिए रख सकते हैं, ये खराब नहीं होगा। आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं तो ये थोड़े लंबे दिनों तक चल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अब एक एक पीस को इस तरह से प्लेट में से निकाल लेंगे और बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हुई है ये बर्फ़ी। बनाने में कोई भी झंझट नहीं है, कोई भी इसे बना सकता है, बहुत ही आसान है। सूजी का हलवा ये सब तो आपने बहुत बार खाए होंगे। इस बार आप सूजी की ये कस्टर्ड बर्फ़ी बनाइए, घर में सबको खिलाइए, मेहमानों को भी खिलाइए, सबको ज़रूर पसंद आएगा। अब यहाँ पे अगले वीडियो में बनाएंगे मिल्क पाउडर बर्फ़ी। यहाँ पे एक बाउल लिया है, इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। सवा कप मिल्क पाउडर लिया है। इसमें ऐड करेंगे घी। एक तिहाई कप घी लिया है। इसे मिल्क पाउडर में अच्छे से मिक्स करना है। घी कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। घी इतना डालना है कि मिक्स करने के बाद जब हम इसे मुट्ठी में बंद करें तो ये बंध जाए। तो इस तरह से हाथ से मैंने अच्छे से घी मिक्स कर लिया है मिल्क पाउडर में और इसे ऐसे बांध के देखते हैं तो एकदम परफेक्ट है। अगर आपको घी कम लगे तो थोड़ा सा घी और ऐड कर लीजिए। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक कप चीनी। चीनी में ऐड करेंगे आधा कप पानी। अब हम इसे पकाएंगे और एक तार की चाशनी बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए चीनी अच्छे से घुल रही है धीरे धीरे। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ बूंदे केवड़ा वाटर की। आप इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम इसे चाशनी में मिक्स कर लेते हैं और इसे पकाएंगे। तो चीनी यहाँ पे अच्छे से घुल गई है, तो थोड़ा सा और पका लेते हैं कि ये चाशनी एक तार की बनके तैयार हो जाए। तो यहाँ पे चाशनी अच्छे से पक चुकी है। पाँच मिनट में ये चाशनी बनके तैयार हो जाती है। एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से तार बन रहा है। तो हमें ऐसा ही चाशनी चाहिए। और जो मिल्क पाउडर हमने घी में मिक्स करके पहले से तैयार करके रखा था वो कढ़ाई में डालेंगे और चाशनी में अच्छे से मिक्स करेंगे। इस समय गैस का फ्लेम लो कर लेंगे और लो फ्लेम पर तेज हाथ से चलाते हुए इसे मिक्स करेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े और जो गुठलियाँ बन रही है वो जल्दी से चाशनी में घुल के मिक्स हो जाए।
गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसे इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे। हम इसे तीन से चार मिनट तक लगातार चलाते हुए मिक्स करते रहेंगे जब तक ये जमने की कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। धीरे धीरे ये और भी गाढ़ा हो गया है, ये देखिए। अब मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और अब हम इसे और ज़्यादा नहीं पकाएँगे, अब इसे जमने के लिए रखेंगे। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है, तो इससे ज़्यादा गाढ़ा अभी नहीं करेंगे। यहाँ पे कोई भी प्लेट या ट्रे ले लें और इसे थोड़ा सा तेल या घी से ऐसे ग्रीस कर लें। इसके ऊपर मैंने यहाँ पे बटर पेपर लगा दिया है, जिससे कि ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। बटर पेपर फैला लेने के बाद हम इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के कतरन डाल देंगे और इसके ऊपर बर्फ़ी जमने के लिए रखेंगे, जिससे कि ये ड्राई फ्रूट्स अच्छे से सेट हो जाएगा बर्फ़ी में। अभी ये हल्का गर्म है तो स्पेचुला के ऊपर थोड़ा सा घी लगा लेते हैं, जिससे कि ये चिपकेगा नहीं और इसे एक समान फैला लेते हैं। बहुत ही आसानी से ये एक समान हो जाएगा। किनारे से इवन कर लेते हैं तो शेप ये बहुत ही बढ़िया देगा। अब हम इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगा। दो घंटे हो गए हैं। दो घंटे में ये अच्छे से ठंडा होके सेट हो गया है और अब ये बर्फ़ी बनके तैयार हो गई है। तो अब हम इसे ट्रे में से निकाल लेते हैं और ये ऊपर जो बटर पेपर है इसे भी आसानी से निकाल लेते हैं। बहुत ही आसानी से ये देखिए बर्फ़ी पे से बटर पेपर निकल गया है और अब हम इसे कट करेंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट है और अच्छे से सेट हुआ है। ठंडा होते ही ये अच्छे से जम गया है। इसे मैंने फ्रिज में नहीं रखा है। स्क्वायर शेप में या फिर डायमंड शेप में इसे हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट एकदम स्वादिष्ट बर्फ़ी बनके तैयार हुई है। और ये कितना सॉफ्ट है ये देखिए। घर पे कुछ ही मिनटों में बनके तैयार हो जाने वाली ये बर्फ़ी है। अब यहाँ पे अगले वीडियो में बनाएँगे बेसन की दानेदार बर्फ़ी। यहाँ पे एक बाउल लिया है, इसमें डालेंगे दो कप बेसन। बेसन में ऐड करेंगे चार से पाँच चम्मच घी। घी को मेल्ट करके लिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हाथ से बेसन में घी को मिक्स कर लिया है।
अब हम इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच चम्मच दूध। चम्मच जो घर में हम खाना खाते हैं वही चम्मच के नाप से पाँच चम्मच घी और पाँच चम्मच दूध लिया है। दूध ठंडा नहीं होना चाहिए, रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। अब हमने दूध अच्छे से मिक्स कर लिया है, जिस वजह से ये एकदम दानेदार हो गया है। तो अब हम इसे छान लेंगे। छानने के लिए यहाँ पे छलनी में थोड़ा-थोड़ा करके बेसन डालेंगे और इसे ऐसे अच्छे से छान लेंगे, जिससे कि इसका जो मोटा हिस्सा होगा वो सब निकल जाएगा। तो यहाँ पे हमने बेसन को छान लिया है। अब गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक तिहाई कप घी। घी को अच्छे से गरम करेंगे। तो यहाँ पे जैसे जैसे घी गरम हो रहा है, घी पिघलने लग रहा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बेसन। जो बेसन हमने छान के रखा था, सारा बेसन कढ़ाई में डाल के अब हम इसे भुनेंगे। अब हम इसे लगातार चलाते हुए सात से आठ मिनट तक भुनेंगे, जिससे कि इसका टेक्सचर चेंज हो जाएगा, बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा और भुनने से बेसन का कच्चापन ख़त्म हो जाएगा। तो इसी तरह से लगातार चलाते हुए हम इसे सात से आठ मिनट तक भुनेंगे। और ये देखिए, जैसे जैसे ये भुना है अच्छे से, इसमें से घी छूटने लगा है और ये एकदम हल्का हो गया है और कलर बहुत अच्छा आ गया है इसका। तो ये अब अच्छे से भुन चुका है बेसन, इससे ज़्यादा हम इसे नहीं भुनेंगे। और इस समय मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा टेबलस्पून इलायची पाउडर और इसको मिक्स करेंगे। बेसन अभी गर्म है तो इसमें डालेंगे दूध। यहाँ पे मैंने आधा कप दूध लिया है। पहले थोड़ा सा दूध डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, थोड़ी ही देर में ये एकदम दानेदार हो गया है। अब हम बाकी का सारा दूध इसमें डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा दूध मैंने पहले डाला था क्योंकि बेसन गर्म था, तो इसी में ये बिल्कुल ही अच्छे से दानेदार टेक्सचर का हो गया है। और बाकी सारा दूध डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेज हाथ से मिक्स करेंगे क्योंकि बेसन तुरंत ही सारा दूध सोख लेगी। तो यहाँ पे हमने आधा कप दूध बेसन में मिक्स कर दिया है और अब हम इसे एक साइड में रख लेंगे। जब तक ये ठंडा होगा तब तक हम चाशनी बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक कप चीनी। जितना चीनी लिया है उसका आधा हम इसमें पानी डालेंगे। एक कप चीनी में आधा कप पानी डाल के हम इसकी चाशनी बनाएंगे।
तो ये जो चाशनी है हमें एक तार की चाहिए, बहुत ज़्यादा चिपचिपी नहीं चाहिए। जैसे ही तार बनने लग जाएगा हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो यहाँ पे हमने अच्छे से चीनी को पिघलने दिया है और अब ये चाशनी लगभग बनके तैयार हो चुकी है। चाशनी को एक बार बीच में ऐसे चला लेते हैं और इसके बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। तो जब हम इसमें देखेंगे कि तार बन रहा है तो उस समय तुरंत ही गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी हमें नहीं चाहिए। तो यहाँ पे ये देखिए, चाशनी को हमने थोड़ी देर तक और पका लिया है। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो उंगली पे थोड़ी सी चाशनी लगा लेते हैं और ये देखिए तार बन रहा है। तुरंत ही इसी समय गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ये जो चाशनी है, गरम-गरम चाशनी हम बेसन में डालेंगे। बेसन यहाँ पे ठंडा हो गया है और ये देखिए सारी चाशनी बेसन में डाल के अब हम इसे मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे और दो मिनट तक हम इसे मिक्स करेंगे और इसके बाद तुरंत ही गैस बंद कर देंगे। तो ये देखिए जब तक हम इसे मिक्स कर रहे हैं उतनी ही देर तक मैंने यहाँ पे लो फ्लेम पर गैस को ऑन रखा था। अब गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। ये अच्छे से मिक्स हो गया है, ये देखिए। अब हम इसे मिक्स करते हुए ठंडा करेंगे, तो इसलिए हम इसे कढ़ाई में ऐसे फैलाते रहेंगे जिससे कि ये जल्दी ही ठंडा हो जाएगा और इसे मिक्स करते रहेंगे। तीन से चार मिनट लगेंगे इसे इस तरह से फैलाते हुए ठंडा करने में। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये गाढ़ा होने लगेगा। तो ये देखिए अब ये एकदम गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसे जमने के लिए रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक ट्रे लिया है, इस पर थोड़ा सा तेल लगा के ऐसे ग्रीस कर देते हैं जिससे कि ये ट्रे एकदम चिकना हो जाए और बेसन इसमें डाल देंगे और स्पेचुला की मदद से इसे पूरे में फैला लेंगे। तो स्पेचुला पे मैंने हल्का सा तेल लगा लिया है जिससे कि ये चिपकेगा नहीं और एक समान इसे फैला देंगे। मोटा पतला जितना आपको रखना है उस, उस हिसाब से इसे फैलाएंगे। अब हम इसके ऊपर कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। पिस्ता और बादाम को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के लिया है और इसे ऊपर से ऐसे दबा देते हैं जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाए। और अब हम इसे ठंडा होने देंगे। आधे पौन घंटे में ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा। ठंडा होने के बाद अब ये अच्छे से जम चुका है, तो अब हम इसे कट करेंगे। बहुत ही आसानी से कट हो जाएगा। ये देखिए, मार्केट में मिलने वाली मिठाई से कहीं ज़्यादा ये स्वादिष्ट है और घर पे हमने कम खर्च में इसे बनाया है। कम सामग्री से बनके तैयार हुई है ये बेसन की दानेदार बर्फी।
बहुत ही बढ़िया है ये, स्वादिष्ट है खाने में। इस आने वाले त्योहार पे, रक्षाबंधन पे आप इस मिठाई को बनाइए और अपने भाई को बना के इसे खिलाइए और घर में सबको खिलाइए, सब आपकी तारीफ करेंगे। बहुत ही बढ़िया दानेदार टेक्सचर है इसका। मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए। अब यहाँ पे अगले वीडियो में बनाएंगे सूजी की बहुत ही स्वादिष्ट और सॉफ्ट बर्फी। यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक कप सूजी। सूजी में ऐड करेंगे आधा कप घी। एक टेबलस्पून घी इसमें से बचा लिया है, इसे बाद में ऐड करेंगे। अब अच्छे से सूजी और घी को मिक्स कर लेंगे। तुरंत ही सारा घी सूजी अच्छे से सोक कर लेगी। मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसे भुनेंगे। मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम इसे चार से पाँच मिनट तक भुनेंगे, जिससे कि सूजी का कच्चापन खत्म हो जाएगा। सूजी जितनी अच्छी भुनेगी उतना ही अच्छा ये बर्फी बनके तैयार होगा। तो ये देखिए, लगातार चलाते हुए हमने यहाँ पे इसे चार से पाँच मिनट तक भून लिया है। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टेबलस्पून डेसिकेटेड कोकोनट। इसे सूजी में मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर। एक चौथाई टेबलस्पून मिल्क पाउडर डाल के इसे भी मिक्स कर लेंगे। मिल्क पाउडर टोटली ऑप्शनल है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। बिना मिल्क पाउडर के भी ये बर्फ़ी अच्छी और स्वादिष्ट बनेगी। अब हम इसे एक साइड रख देते हैं। जब तक ये हमारा ठंडा होता है सूजी, तब तक चाशनी बना लेते हैं। गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे आधा कप चीनी और आधा कप पानी और इसकी चाशनी बनाएंगे। ये चाशनी हमें बहुत ज़्यादा चिपचिपी या गाढ़ी नहीं चाहिए, इसको बस इतना पकाएंगे कि चीनी अच्छे से घुल जाए। चीनी यहाँ पे ये देखिए अच्छे से घुल चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं एक चौथाई टेबलस्पून इलायची पाउडर। इसे भी चाशनी में मिक्स कर लेते हैं और जो सूजी भून के रखी थी अब वो सूजी भी इसमें चाशनी में डाल लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे। तेज हाथ से मिक्स करेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। तो ये देखिए, चलाते हुए मिक्स करते रहेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसे मिक्स करते हुए पकाएंगे। इतना पकाएंगे कि ये गाढ़ा हो जाए और अभी ये पतला है, ये देखिए लगातार चलाते हुए हम इसे दो से तीन मिनट तक पकाते रहेंगे और तुरंत ही ये देखिए गाढ़ा होने लग रहा है और चिपचिपा होने लग रहा है, जिससे कि ये अच्छे से जम जाएगा।
और अब हम इसमें चाहे तो घी ऐड कर सकते हैं या फिर नहीं भी कर सकते हैं। मैंने एक टेबलस्पून घी बचा के रखा था, वो भी इसमें डाल देते हैं और इसे भी मिक्स करते हुए भुनेंगे। अब इसे भी मिक्स करते रहेंगे और तुरंत ही ये देखिए अब ये जमने की कंसिस्टेंसी में आ गया है। तो बस गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे जमने के लिए रखेंगे। यहाँ पे मैंने एक ट्रे लिया है, इसमें सारा मिक्स डाल देंगे और इसे स्पेचुला से फैला लेंगे। गरम है ये, अभी सॉफ्ट है तो तुरंत ही पूरे में एक समान इसे फैला लेंगे और इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। थोड़े से यहाँ पे बादाम और पिस्ता डाले हैं और इसे भी दबा देंगे ताकि ये अच्छे से बर्फ़ी में सेट हो जाए। इसके बाद दो से तीन घंटे तक के लिए हम इसे छोड़ देंगे सेट होने के लिए। अब ये बर्फ़ी अच्छे से जम चुकी है और अब हम इसे कट कर लेते हैं। बहुत ही सॉफ्ट बनी है ये बर्फ़ी, देखिए कोई झंझट भी नहीं है इसे बनाने के लिए, बहुत ज़्यादा सामग्री भी नहीं चाहिए। तो ये देखिए मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया एकदम स्वादिष्ट बर्फ़ी बनी है, सॉफ्ट भी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।